नमस्कार, स्वागत है आपका thinq 360 में। मेरा नाम है लोकेंद्र किलानोत। बात शुरू करेंगे एक किताब से और पहुंच जाएंगे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान। किताब है देश के पूर्व विदेश मंत्री नटवर सिंह की आत्मकथा वन लाइफ इज नॉट इनफ, हिंदी में कहूं तो एक ही जिंदगी काफी नहीं। चैप्टर ग्यारह में लेखक ने अपनी पाकिस्तान यात्रा के बारे में विस्तार से लिखा है और मशहूर शायर जोश मलीहाबादी के बारे में एक राज से पर्दा उठा दिया है। जोश मलीहाबादी को तो आप जानते ही होंगे, जोश को नहीं तो उनकी शायरी से कभी ना कभी तो राब्ता हुआ ही होगा। तुझको इन नींद की तरसी हुई आंखों की कसम, अपनी रातों को मेरी हिज्र में बर्बाद न कर, ये मशहूर शेर जोश मलीहाबादी का ही है। खैर अभी नटवर सिंह ने अपनी किताब में जो लिखा है उस पर लौटते हैं। जब नटवर सिंह पाकिस्तान गए तो वहां जिया उल हक की हुकूमत थी। वैसे तो जिया उल हक तानाशाही हुकूमत के निजाम थे, लेकिन नटवर सिंह जिया उल हक के बारे में लिखते हैं कि वे निजी जीवन में बहुत धर्मनिष्ठ व्यक्ति थे और सिगरेट भी नहीं पीते थे। बात सिगरेट तक तो ठीक थी, लेकिन जिया तो शराब भी नहीं पीते थे और शराबखोरी की बहुत निंदा करते थे। नमाज के इतने पक्के थे कि पांच वक्त की इबादत करना कभी नहीं भूलते थे। जिया का ये नेचर पाकिस्तान के कुलीन वर्ग को थोड़ा सा अखरता था, क्योंकि पाकिस्तान का कुलीन वर्ग न केवल विस्की का शौकीन था बल्कि विलासितापूर्ण जीवन जीना उसका सगल था। और मुल्क के निजाम का ये मिजाज मशहूर शायर जोश मलीहाबादी को भी तकलीफ दे गया। पाकिस्तान में नटवर सिंह की एक मुलाकात जोश मलीहाबादी से होती है और जोश नटवर सिंह को दुखी होकर यह भी बताते हैं कि उन्हें Hindustan छोड़ने का बहुत अफसोस है। दुख इस बात का भी है कि उन्होंने नेहरू की सलाह को अनसुना क्यों कर दिया। नटवर सिंह जोश के बारे में आगे लिखते हैं कि जोश मलीहाबादी हालांकि शराबी नहीं थे, लेकिन पाकिस्तान में वे उम्दा शराब पीते थे, लेकिन हुकूमत से छुपकर। दरअसल जोश मलीहाबादी के बारे में कहा जाता है कि विस्की पीने के बाद उनकी शायरी फूट कर बाहर आती थी। नटवर सिंह जिया की हुकूमत में शराब पीने का किस्सा न केवल जोश मलीहाबादी बल्कि पाकिस्तान के एम एफ हुसैन कहे जाने वाले सैयदीन का भी लिखते हैं। जोश के नक्शे कदम सैयदीन भी उम्दा शराब पीते थे, लेकिन शरीर के पतले इतने थे कि जैसे कोई छड़ी हो। जब मुल्क के निजाम से एक बार सैयदीन की मुलाकात हुई तो राष्ट्रपति ने पूछा कि कुछ खाते पीते हो कि नहीं, इतने पतले हो गए हो। जवाब में सैयदीन ने कहा कि जनाब सदर साहब, खाने का तो कुछ पता नहीं, लेकिन पीता जरूर हूं। बहरहाल बात जोश मलीहाबादी को लेकर शुरू हुई है तो खत्म भी उन्हीं पर करते हैं। उत्तर प्रदेश के मलिहाबाद में जन्मे जोश का सही नाम तो शब्बीर अहमद हसन खां था, लेकिन शायरी की दुनिया में उन्हें जोश मलीहाबादी के नाम से पहचाना जाता है। जोश अपने जमाने के उस्ताद शायर माने जाते हैं, जिन्हें फिराक गोरखपुरी भी अपना उस्ताद कहते थे। नेहरू उन्हें अपना यार मानते थे, लेकिन मुल्क की आजादी के आठ साल बाद जोश ने Hindustan छोड़ दिया और पाकिस्तान जा बसे। विभाजन का दर्द भी जोश के शेरों में टूटकर बाहर आता है। उन्हें देश के बंटवारे का कितना दुख था, उसकी बानगी इन शेरों में गौर कीजिए। जोश लिखते हैं कि भटक के जो बिछड़ गए रास्ते पे आएंगे, लपट के एक दूसरे को फिर गले लगाएंगे। लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया जब जोश को खुद अपना मुल्क छोड़ना पड़ गया। 1956 में एक बार जोश पंडित नेहरू के पास जाकर कहते हैं कि पंडित जी, बच्चे पाकिस्तान जाने की जिद कर रहे हैं, मैं क्या करूं? पंडित जी ने जोश के निजी मसले में दखल देना ठीक नहीं समझा और कहा कि इस बारे में आपको Maulana Azad से बात कर लेनी चाहिए। जब जोश Maulana Azad के पास पहुंचे और इस बारे में पूछा तो मौलाना का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया और उन्होंने जोश को गुस्से में कहा कि पाकिस्तान चले तो जाइए, लेकिन मेरे ज़िंदा रहते कभी Hindustan वापस मत आना। अपने बच्चों की जिद के आगे जोश की एक ना चली और उन्हें Hindustan छोड़कर pakistan बसना पड़ गया। जोश Maulana Azad के ज़िंदा रहते कभी Hindustan नहीं लौटे। फिर Maulana Azad का इंतकाल हो गया, तब जोश से रहा नहीं गया और उन्नीस सौ अट्ठावन में मौलाना की कब्र पर आंसू बहाने जोश Hindustan आते हैं। अगली बार जोश अपने दोस्त पंडित नेहरू के निधन पर Hindustan आए। जोश मलीहाबादी का मुल्क जरूर बदल गया, लेकिन उनका मिजाज वैसा ही था। दरअसल उर्दू बोलने में गलती जोश को बहुत खलती थी और इस बात को लेकर pakistan के राष्ट्रपति अयूब खान से उनकी गजब की ठन गई। हुआ यूं था कि अयूब खान से एक बार मुलाकात में जोश ने उन्हें उर्दू के गलत उच्चारण पर टोक दिया। अयूब खान ने उस वक्त तो जोश को कुछ नहीं कहा, लेकिन बाद में उन्हें सरकार की तरफ से दी गई सीमेंट की एजेंसी छीन ली गई। मुल्क के बंटवारे के सात दशक बाद भी जोश को दोनों ही मुल्कों में बराबर मोहब्बत की जाती है। जोश का मुल्क जरूर बदल गया, लेकिन उनकी शायरी पर आज भी दोनों मुल्क बराबर के हिस्सेदार हैं। फिर नटवर सिंह की किताब तो इस बात को भी पुख्ता करती है कि Hindustan छोड़ने का उन्हें कितना अफसोस था। इसी तरह के तमाम किस्से, कहानी और मुद्दों को जानने समझने के लिए जुड़े रहिए thinq 360 के साथ। धन्यवाद।